Hello everyone, welcome to the channel. So this is next video for October current affairs compilation. Insights IAS PDF से मैंने ये नोट्स बनाए हैं एंड पेज नंबर 130 टू 145 तक ये हैं। इसके अंदर फैक्ट्स फॉर प्रीलिम्स भी इंक्लूडेड है। ओके, सो कुछ फैक्ट्स फॉर प्रीलिम्स आज की वीडियो के अंदर करेंगे एंड एक वीडियो और कल अपलोड हो जाएगी, तो 145 टू 160 पेजेस उस वीडियो के अंदर हम करेंगे। एंड इसके बाद आपका OCTOBER का करंट अफेयर्स कंपाइलेशन कंप्लीट, then हम नवंबर का कंपाइलेशन स्टार्ट कर देंगे। नवंबर का कंपाइलेशन आप भी चाहें तो साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। इस बार पेजेस कम है, उसके अंदर सिर्फ 140 पेजेस ही हैं, सो उसको करने में 14 डेज़ ही लगेंगे। Then हम, अ, उस मीन्स एक तरीके से फ्लो में आ जाएँगे कि हमारे जो करंट अफेयर्स हैं वो हर मंथ जो है वो टाइम पे कंप्लीट हो जाएँ and you can also prepare questions. So चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप मेरी ईमेल आईडी पर ईमेल कर सकते हैं। I will, uh, give you this by paying a very petty amount. But इसके साथ साथ आप चैनल को subscribe कीजिए and if you want to, uh, practice answer writing तो आप इनके नोट्स खुद बनाएँ। बट अगर आपके पास टाइम की कमी है, क्योंकि इसको बनाने में कम से कम आपको 2 घंटे लगेंगे, मुझे 2 घंटे लगते हैं एंड 10 पेजेस लिखने में, तो अगर आपको लगता है कि, अम, हमें नहीं करना है, ये नहीं लिखना है, तो आप ये ले सकते हैं, ये आप इनके ऊपर ट्रस्ट कर सकते हैं क्योंकि ये कंप्लीट हैं। आप इनको मैच करके देखिए। अगर आप चैनल पर न्यू हो, चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए। ओके, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर किया कीजिए। कोई डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन के अंदर भी लिखा कीजिए। चलिए पेज नंबर 131 टू 145 है अकॉर्डिंग टू पीडीएफ। सबसे पहले अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट 1967, इसे शॉर्ट फॉर्म में यूएपीए एक्ट 1967 भी कहते हैं एंड ये लास्ट ईयर से ही न्यूज़ में है। अभी ये क्यों न्यूज़ में आया है? क्योंकि इसके अंदर 18 और इंडिविजुअल्स को टेररिस्ट घोषित कर दिया है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये जो एक्ट था इसे 2019 में अमेंड किया था, जहां ये कहा गया था कि अब जो कोई इंडिविजुअल होगा उसे भी टेररिस्ट डेजिग्नेट किया जा सकता है, घोषित किया जा सकता है। इससे पहले सिर्फ ऑर्गेनाइजेशंस को ही टेररिस्ट डेजिग्नेट करते थे। ये था, आ, अमेंडेड एक्ट से होने से पहले अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट 1967। एम यही था कि अनलॉफुल एक्टिविटीज़ कंट्री के अंदर ना हो। सेंट्रल गवर्नमेंट के पास इसके अंदर पूरी पावर होती है, डेथ पेनल्टी भी मिल सकती है इसके अंदर ऑर्गेनाइजेशन को एंड लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी। अब इंडियन एंड जो फॉरेन नेशनल्स हैं वो भी चार्ज हो सकते हैं। मीन ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ इंडियन नेशनल ही, फॉरेन नेशनल को भी टेररिस्ट के तौर पे पकड़ा जा सकता है। एंड खासकर देखिए, जो टेररिस्ट होते हैं, फॉर एग्जांपल दूसरी कंट्री से, तो फॉरेन नेशनल्स तो आएंगे ही आएंगे, लेकिन इंडियंस को भी चार्ज किया जा सकता है। एंड कोई ऑफेंडर्स मीन्स अगर कोई क्राइम कमिट किया है फॉरेन लैंड पे, इंडिया के बाहर भी, तो भी ये उनके लिए एप्लीकेबल होगा। एंड जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी होगी, अगर मान लीजिए किसी ऐसे पर्सन को या किसी ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ ऐसा कुछ पाया जाता है तो आ, उसके लिए जो फाइल करनी होती है चार्जशीट, वो 180 दिन मीन्स एक तरीके से हो गए आपके छः महीने। तो अरेस्ट होने के छः महीने के बाद, छः महीने के अंदर अंदर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को चार्जशीट फाइल करनी पड़ती है। ओके, अब 2019 में इसको अमेंड किया गया था पिछले साल ही। तो यहाँ पर जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के जो डायरेक्टर जनरल होते हैं उन्हें भी अप्रूवल दे दिया गया था कि वो किसी पर्सन की प्रॉपर्टी भी मीन्स एक तरीके से सीज कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए ताला लगाया जा सकता है अगर कोई भी एजेंसी ऐसे पाई जाती है टेररिस्ट के फॉर्म में। यहाँ पे जो ऑफिसर्स थे जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के हैं वो ऑफिसर्स इंस्पेक्टर की रैंक के होने चाहिए या उससे अबव रैंक के होने चाहिए, वही इन केसेस को इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। एंड डीएसपी या एसीपी भी हो सकते हैं। Then देखिए who is a declared foreigner, तो गुवाहाटी हाई कोर्ट, गुवाहाटी आपका आसाम में है, तो वहाँ पे लोगों को फॉरेन डिक्लेयर किया गया है। एंड उन लोगों को जिन लोगों को फॉरेन डिक्लेयर किया गया उन्हें जेल में नहीं रखा जा सकता, क्योंकि उनके लिए एक डिटेंशन सेंटर्स बनाए गए हैं। क्योंकि अगर उनको डिटेंशन सेंटर्स के अंदर रखा जाता है तो उनकी जो बेसिक ह्यूमन राइट्स है या जो ह्यूमन डिग्निटी है उससे वो डिप्राइव हो जाते हैं, वंचित हो जाते हैं। तो नोटिस इशू किया गया असम गवर्नमेंट को, गुवाहाटी हाई कोर्ट ने असम गवर्नमेंट को कहा कि ऐसा क्यों हो रहा है, आप जवाब दीजिए, क्योंकि ह्यूमन राइट्स की बात है तो फंडामेंटल राइट्स के अंदर ये आ जाता है। अब डिक्लेयर्ड फॉरेनर कौन होता है, तो हमारी कंट्री के अंदर फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल्स होते हैं। ट्रिब्यूनल्स जो बनाए गए हैं वो ये देखते हैं कि कोई पर्सन जो है उसकी जो सिटीज़नशिप चेक करते हैं एंड अगर वो सिटीज़नशिप में फेल हो जाता है एंड तो उसको क्या माना जाता है, इलीगल इमिग्रेंट माना जाता है। फॉरेन ट्रिब्यूनल हमारी कंट्री में 1964 में बने थे। गवर्नमेंट ने जो फॉरेनर ट्रिब्यूनल ऑर्डर था उसे लेके आई थी। इसके अंदर एडवोकेट्स जो होते हैं वो 35 साल के ऊपर होने चाहिए एंड कम से कम उनको 7 साल की प्रैक्टिस होनी चाहिए, या कोई रिटायर्ड जुडिशियल ऑफिसर हो असम जुडिशियल ऑफिस से, या कोई रिटायर्ड आईएएस या फिर एसीएस ऑफिसर्स हो जिनके पास एक्सपीरियंस हो क्वासी जुडिशियल वर्क्स में, तो वो इस ट्रिब्यूनल में काम करते हैं। इन ट्रिब्यूनल्स को मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग अफेयर्स ने सेटअप किया था। फंडा जो ये फॉरेनर ट्रिब्यूनल ऑर्डर है 1964, इसे अमेंड करके, एंड जो डीएम होते हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स होते हैं, उन्हें पावर दी गई थी कि वो हर स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी के अंदर इन ट्रिब्यूनल्स को सेटअप कर सकते हैं। पहले ये जो पावर थी ट्रिब्यूनल सेटअप करने की सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास होती थी।
इन ट्रिब्यूनल्स के अंदर कौन-कौन जा सकता है? इंडिविजुअल्स जा सकते हैं। पहले आ, क्या होता था, सिर्फ जो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन थी वो सिर्फ सस्पेक्ट के अगेंस्ट ही जा सकती थी, लेकिन अब इंडिविजुअल्स भी जा सकते हैं। पहले सिर्फ स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन जाती थी। नेक्स्ट टॉपिक है what is TRP and why was it manipulated. तो टीआरपी ये आपके जो अर्नब गोस्वामी जी हैं उनसे रिलेटेड है। तो मुंबई पुलिस ने तीन टीवी चैनल्स के अगेंस्ट उनके ऊपर कहा गया, उनको कहा, उनके बारे में कहा गया कि इन्होंने टीआरपी बढ़ाने के लिए क्या किया है, मैनिपुलेशन किया है। टीआरपी का मतलब होता है target rating point. Target rating point को टेलीविज़न रेटिंग पॉइंट्स भी कहते हैं। एंड इसके अंदर देखिए, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल आप ये वीडियो देख रहे हैं, अगर मैं आपको बहुत ही आसान भाषा के अंदर समझाऊँ, आप दो मिनट के लिए टॉपिक या जो बिल्कुल जैसे ये डेफिनेशंस होती हैं इनको भूल जाइए। मान लीजिए जितने ज़्यादा व्यूज़ होते हैं फॉर एग्जांपल, तो उतनी ज़्यादा क्या होते हैं, जैसे एड एजेंसीज आती हैं, then उस एड एजेंसी से व्यू व्यूज़ के पैसे नहीं मिलते, ठीक है। तो जो एड एजेंसीज आएंगी उस वीडियो के ऊपर ज़्यादा ऐड आती हैं एंड जैसे मान लीजिए अब ज़्यादा ज़्यादा ऐड आएंगी, बड़े बड़े स्पॉन्सर्स आएंगे, तो वो उस जो पर्टिकुलर शो होता है उसके अंदर अपनी ऐड दिखाना पसंद करते हैं, क्योंकि लोग जो है वो शो ज़्यादा देख रहे हैं, तो वो उनकी ऐड को भी देखेंगे। ऐड को देखेंगे मीन्स if अगर आप चैनल से स्किप नहीं करते हैं, जैसे रिमोट से चेंज नहीं करते हैं तो, लेकिन अगर मान लीजिए आप वो वीडियो देखेंगे तो उनका जो प्रोडक्ट है उसकी एडवर्टीज़मेंट होगी, तो उनका प्रोडक्ट जो होगा वो बिकेगा, उससे क्या होगा, उन्हें फ़ायदा होगा। तो वो जो एड एजेंसीज होती हैं वो उन चैनल्स को पैसे देती हैं कि एड जो है हम आपके चैनल के बीच में जब भी आपका शो चलेगा तो हम आपके चैनल में एड दिखाएंगे, सो हम आपको पैसे देंगे। तो ये होता है बेसिकली सारा खेल, ठीक है। जैसे हम भी आपको बोलते हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, तो उससे क्या होते हैं, व्यूज़ बढ़ते हैं, धीरे धीरे व्यूज़ बढ़ते हैं, ऐड आती है, फिर यूट्यूब क्या करता है, पैसा देने लगता है। एंड यूट्यूब बहुत ही कम पैसे देता है, वो फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट पैसे अपने पास ही रख लेता है एंड बाकी जो होते हैं उनको फोर्टी परसेंट ही देता है। लेकिन जैसे मान लीजिए किसी का चैनल बहुत अच्छा चलता है, जैसे हमारा तो चैनल अभी बहुत ही आ, इतना अच्छा मीन्स इतने ज़्यादा व्यूअर्स नहीं है, क्योंकि मैंने कभी अपने चैनल पर आ, चैनल की ऐड नहीं करवाई है, क्योंकि मुझे लगता है कि अभी आ, मुझे खुद अपना एग्ज़ाम क्रैक करना है, सो मैं इतना फोकस जो है वो चैनल पर नहीं देती हूँ। मुझे जो पढ़ना होता है, जैसे मुझे करंट अफेयर्स प्रिपेयर करने होते हैं, तो इसीलिए मैंने करंट अफेयर्स पढ़ाने शुरू किए। मैंने यूजीसी नेट का एग्ज़ाम की प्रिपरेशन की, इसलिए मैंने यूजीसी नेट पढ़ाया, क्योंकि पढ़ाने से मुझे ज़्यादा समझ में आता है, इसलिए मैं पढ़ाती हूँ, ठीक है। सिमिलरली अब जो करंट अफेयर्स हैं वो इसीलिए बनाए जा रहे हैं। कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी मेरा ऑप्शनल है, इसलिए मैं वो पढ़ाती हूँ। तो जो जो भी वीडियोस होती हैं वो इसलिए बनाई जाती हैं ताकि मेरी खुद की प्रिपरेशन हो। खुद की प्रिपरेशन मैं इसीलिए कर रही हूँ ताकि मेरा भी एग्ज़ाम क्रैक हो जाए। तो इसीलिए मेरा फोकस अभी चैनल पर नहीं है कि मैं चैनल पे के ऊपर चैनल को ऐड में दूँ एंड चैनल के व्यूज़ ज़्यादा बढ़ें। इसीलिए मैं आपको ही बोलती हूँ कि आप ही शेयर कीज कर दीजिए, ठीक है। लेकिन अभी मैंने थोड़ा थंबनेल्स वगैरह बनाने शुरू करे हैं, देखते हैं उसका कितना असर होता है। बट फोकस करेंगे, यूट्यूब पर भी फोकस करेंगे, बट जब कोई एग्ज़ाम निकल जाएगा उससे पहले नहीं। चलिए, तो यहाँ पे यही बात है कि जो अर्नब गोस्वामी थे या जो बाकी तीन चैनल्स हैं, इन्होंने क्या किया, जो अपना टीआरपी है वो ज़्यादा दिखाई। टीआरपी ज़्यादा दिखाएंगे तो एड एजेंसीज ज़्यादा आएंगी, ठीक है। इस तरीके से आप ध्यान रखिएगा। तो TRP is target rating point या जिसको टेलीविज़न रेटिंग पॉइंट्स कहते हैं। तो ये हमेशा दिखाते हैं, जैसे कपिल शर्मा के शो की टीआरपीज बहुत ज़्यादा होती हैं। तो ये जो मार्केटिंग या जो एडवर्टाइजिंग एजेंसीज होती हैं ये यूज़ करते हैं कि कौन जो लोग हैं, मीन्स किस चैनल पर किस शो की ज़्यादा व्यूअरशिप है, मीन्स कितने लोग जो हैं किस कैटेगरी के चैनल को वॉच करते हैं एंड कितने टाइम के लिए वॉच करते हैं। तो इसको रिकॉर्ड कौन करता है टीआरपी को? टीआरपी को रिकॉर्ड करते हैं ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल, ठीक है। नाम है ये, you have to learn this. ये बारोमीटर्स यूज़ करते हैं एंड ये क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए कुछ घर को चुनेंगे एंड उनके ऊपर क्या कर देंगे, ये बारोमीटर्स लगा देंगे। ऐसे अराउंड ये 44,000 हाउस होल्ड्स को यूज़ करते हैं। इसके अलावा ये ऑडियो वाटर मार्क्स को भी यूज़ करते हैं वीडियो कंटेंट के अंदर। ये वाटर मार्क्स हमें नहीं सुनाई देते, बल्कि अगर कोई सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर को यूज़ किया जाता है तभी इनको समझाया जा सकता है। अब ये रेटिंग्स क्या होंगी, अगर रेटिंग्स अच्छी होंगी किसी चैनल की, किसी शो की रेटिंग्स अच्छी हैं, उसका प्रोग्राम बढ़ेगा, कम होंगी तो घटेगा। तो टीआरपी जो है वो एक तरीके से एडवर्टाइजर्स के लिए करेंसी होती है कि किस चैनल पे वो एडवर्टीजमेंट दें एंड किस चैनल पर नहीं दें। अब टीआरपी को रिग्ड कैसे किया जा सकता है? रिग्ड ऐसे किया जा सकता है, मान लीजिए ब्रॉडकास्टर को ये पता चल गया कि इन 44,000 घर पर बारोमीटर्स लगाए गए हैं, तो अगर ब्रॉडकास्टर्स को वो हाउस होल्ड्स पता चल गए जहाँ पे ये डिवाइसेस को इंस्टॉल किया गया है, बारोमीटर्स को इंस्टॉल किया गया है, तो वो उन घर के लोगों को क्या करेंगे, पैसे दे सकते हैं, घूस दे सकते हैं। केबल ऑपरेटर्स को कह सकते हैं कि इन घर पर जब भी ये चैनल को ऑन करें तो जो लैंडिंग पेज आता है तो वही चैनल है। फॉर एग्जांपल ऐसा होता था जब हम अपना चैनल टीवी ओपन करते थे तो हमेशा पहले रिपब्लिक टीवी ही आता था। This is correct, I am not against anyone, लेकिन अब नहीं आता है। लेकिन पहले ऐसा होता था जब भी हम अपना टीवी चैनल ऑन करते थे, because मेरी आ, बेटी है तो वो कार्टून नेटवर्क दे, देखती है, तो जब भी हम टीवी ऑन करते थे तो हमेशा रिपब्लिक टीवी ही आता था एंड फिर मुझे चेंज करना पड़ता था। तो इसलिए मुझे पता है कि ऐसा होता है कि जब भी आप चैनल ऑन करते हैं तो आपके पास पर्टिकुलर एक चैनल ही आएगा। तो अब ये बार्क क्या होते हैं, बार्क अभी मैंने आपको बताया, बारो जो काउंसिल है, ब्रॉडकास्ट, जस्ट अ मिनट, एक बार मैं दोबारा से आपको करा देती हूँ, ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल, तो इसका नाम आपको ध्यान रखना है।
तो ये जो बार्क है ये एक इंडस्ट्री बॉडी है जिसके अंदर एडवर्टीजर्स, एडवर्टाइजर्स होते हैं, एजेंसीज होती हैं, ब्रॉडकास्टिंग कंपनीज होती हैं, जिन्हें रिप्रेजेंट करते हैं Indian society of advertisers, Indian broadcasting foundation and advertising agencies association of India. तो टोटली नेम्स हैं, you have to learn it, cram करने होंगे कि ये ये नाम है। 2010 में क्रिएट की गई थी। जो आपकी आई एंड बी इंडस्ट्री है, बताइएगा आई एंड बी इंडस्ट्री को क्या बोलते हैं? इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या करती हैं, इनके लिए पॉलिसी गाइडलाइंस बनाती रहती हैं कि टी आर पीज़ वगैरह कैसे होंगी। एंड इन्होंने बार्क को रजिस्टर किया था 2015 में कि हाँ ये जो बार्क है ये टीवी रेटिंग्स को कैरी आउट कर सकता है। Okay, so this was all about this. Then देखिए गुजरात डिस्टर्ब्ड एरियाज एक्ट, तो ये एक नया एक्ट आया है एंड प्रेसिडेंट ने जो ये एक्ट है जैसे गुजरात लेजिस्लेटिव असेंबली ने पिछले साल पास किया था, प्रेसिडेंट ने इसको हमें दे दी है। अब अमेंड क्या गया है, अमेंड ये किया गया है कि अगर कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र करते हैं, इमूवेबल मतलब जैसे आपका घर हो गया वो मूव नहीं कर सकता ना, या फिर जो टीनेंट्स हैं, मीन्स जैसे मान लीजिए कोई किराएदार होते हैं एंड डिस्टर्ब्ड एरियाज़ के अंदर वो रहते हैं, तो उसको मना करा गया था, प्रोहिबिट किया गया था ताकि इलीगल सेल ना हो इन एरियाज़ के अंदर जो डिस्टर्ब्ड एरियाज़ होते हैं। डिस्टर्ब्ड एरियाज़ बेसिकली वो होते हैं जैसे मान लीजिए दंगे होने वाले एरियाज़, ठीक है। तो जो डीसी होते हैं, मीन्स आपके जो कलेक्टर्स होते हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, वो किसी भी एरिया को नोटिफाई कर सकते हैं कि ये डिस्टर्ब्ड एरिया है। कैसे? देखकर वहाँ पे कि भाई पास्ट में यहाँ पे दंगे बहुत ज़्यादा हुए हैं, फिर इस नोटिफिकेशन को देखते हुए अगर आपको उस एरिया के अंदर अपनी प्रॉपर्टी को एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसफ़र करना है तो आप तभी ट्रांसफ़र करोगे जब कलेक्टर जो होगा वो आपकी एप्लीकेशन पर साइन करेगा। एंड एप्लीकेशन देख, जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होंगे वो देखेंगे कि कौन खरीद रहा है कौन बेच रहा है। सेलर को एफिडेविट भी अटैच करना होगा कि ये जो पर्सन है इसने ये प्रॉपर्टी जो है वो इसको बेची है एंड इस तरीके से बेची है कि फेयर मार्केट प्राइस मिला है। मीन्स ऐसा नहीं है कि जल्दबाजी में कोई टेररिस्ट आपकी ज़मीन को लेना चाह रहा है एंड आपने क्या किया उसको ज़्यादा पैसों के अंदर देकर वो जगह छोड़ दी, तो इसीलिए आपको एफिडेविट भी देना पड़ता है। अब जो अमेंडमेंट्स हैं वो ये की गई हैं कि एक जो चेक रखा जाएगा, ठीक है, to stop a polarisation and keep a check, means again check की बात रखी गई है कि uh, देखा जाएगा अच्छे से कोई भी इम्बैलेंस वगैरह ना हो, सेल नहीं हो सकती प्रॉपर्टी कोई रिलीजियस कम्युनिटी जैसे किसी और कम्युनिटी को नहीं बेच सकती बिना किसी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के अप्रूवल के। एंड वो लोग जिन्होंने इलीगल तरीके से ज़मीन ली है उनको तीन से पाँच साल की सज़ा, एक लाख रुपए का फ़ाइन या फिर जो प्रॉपर्टी ली है उसका टेन परसेंट वैल्यू जो भी हायर होगा वो फ़ाइन भी लग सकता है। इसके लिए एक मॉनिटरिंग एंड एडवाइजरी कमेटी भी बनाई जाएगी और एक एसआईटी स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम भी बनाई जाएगी।
Then देखिए cyber crime and cyber security in India. तो cyber crime is related to computer internet, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप ये वीडियो देख रहे हैं, so you are using internet, तो उससे रिलेटेड कुछ न्यूज़ देखते हैं। तो national cyber security coordination lieutenant general Rajesh Pant ने कुछ ऑब्जर्वेशंस की। 2019 में साइबर क्राइम्स की वजह से 1.25 ट्रिलियन का लॉस हुआ है। साइबर थ्रेट्स बढ़े हैं। कुछ ही इंडियन कंपनीज हैं जो कि साइबर सिक्योरिटी प्रोडक्ट्स को बेचती हैं, अदरवाइज़ बहुत बड़ा वैक्यूम है एंड अच्छे से सारी चीज़ें फॉलो नहीं की जा रही हैं। गवर्नमेंट ने क्या कदम उठाए हैं? गवर्नमेंट ने एक online cyber crime reporting portal बनाया हुआ है, जहाँ पे मान लीजिए कोई बच्चों से रिलेटेड या कोई सेक्सुअल अब्यूज़ से रिलेटेड कंप्लेंट करता है तो इस पोर्टल के ऊपर जाकर आप कंप्लेंट कर सकते हैं। एक Indian cyber crime coordination centre है जो कि इन सभी इशूज़ को देखता है। एक national critical information infrastructure protection centre भी बना हुआ है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर कोई डिजिटल सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है तो उसे साइबर सिक्योरिटी इंसिडेंट्स को सर्ट इनके अंदर रिपोर्ट भी करना पड़ता है। साइबर स्वच्छ केंद्र बनाया हुआ है, क्राइसिस मैनेजमेंट प्लान भी बनाया हुआ है, ठीक है। तो ये मेंस के अंदर पूछा जा सकता है कि गवर्नमेंट ने क्या किया और क्या करने की ज़रूरत है। तो इशू अलर्ट्स होने चाहिए, ठीक है, अच्छे से हम अपनी कैपेसिटी बिल्ड करें ताकि अगर कोई ऐसे इश्यूज़ होते हैं तो जल्द से जल्द एक्शंस लिए जा सकें। फॉरेंसिक फैसिलिटीज़ हों जहाँ पे, जैसे मान लीजिए आज के टाइम में जैसे आपने देखा होगा ड्रग्स से रिलेटेड तो सबके व्हाट्सएप वगैरह सब निकाल लिए गए थे, क्या क्या किसने मैसेजेस किए हैं, तो फॉरेंसिक फैसिलिटीज़ हो गए। इन्वेस्टिगेशन को कैसे स्पीड अप किया जाए। आप एक पॉइंट और ध्यान रख सकते हैं, स्टेट सब्जेक्ट्स, पुलिस और पब्लिक ऑर्डर किस में आते हैं, स्टेट सब्जेक्ट्स के अंदर आता है। तो फाइनली हमारे जो टॉपिक्स थे वो ख़त्म हो गए। अब फैक्ट्स फॉर प्रीलिम्स शुरू हो गए हैं एंड ये एक वीडियो के अंदर कवर नहीं हो पाए तो मैंने एक वीडियो और बनाई है, 15 पेजेस और हैं इसके अंदर, तो वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कर लेंगे, ठीक है। चलिए, what is naturopathy? Naturopathy क्या है? And believe me these are complete. अगर आप ये मेरे करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं, you don't need to read the PDF. इसके लिए अगेन आपको ट्रस्ट रखना पड़ेगा। आप एक दो जो वीडियोज़ हैं उनके थ्रू जो भी मैं आपको पढ़ाती हूँ, एक बार आप मैच करके देख लें, क्योंकि उससे क्या होगा ना, आपके मन में ये डाउट नहीं रहेगा कि हमने ये कर लिया, क्या हमें पीडीएफ और पढ़ना चाहिए। I am telling you, you don't need to read PDF. ये कंप्लीट है, मैंने कुछ भी मिस नहीं किया है, छोटे से छोटा पॉइंट इसके अंदर इंक्लूड किया है एंड बल्कि आपको एक अच्छे तरीके से प्रोवाइड किया है, क्योंकि आ, उसको पढ़ने में आपको ज़्यादा टाइम लगेगा, इसे पढ़ने में कम टाइम लगेगा, बट ये कंप्लीट है। तो देखिए नेचुरोपैथी क्या होती है। नेचुरोपैथी का मतलब नेचुरल क्योर, मतलब जैसे कोई चीज़ अपने आप ठीक हो जाए। तो 18 नवंबर को नेचुरोपैथी डे मनाया जाता है एंड महात्मा गांधी जी ने 1945 में ही इसको कहा गया, कहा था कि अपनी, जैसे मान लीजिए नेचुरल क्योर के अंदर जैसे मान लीजिए हमें ज़ुकाम हो जाता है तो हम क्या करें, अपने आप ही कुछ इस तरीके की कोशिश करें, जैसे गर्म पानी पीना, काढ़ा पीना, तो मीन्स अपने आप से उसको ठीक करने की कोशिश करें। तो इस तरीके की जो एक्टिविटीज़ होती हैं उसे भी नेचुरोपैथी के अंदर इंक्लूड किया जा सकता है। Then देखिए ब्रह्मोस मिसाइल काफ़ी टाइम से पढ़ रहे हैं। Surface to surface supersonic cruise missile है। इसकी जो स्पीड है वो तीन गुना ज़्यादा है साउंड से भी। एंड साउंड को मेज़र करते हैं मैश 18 के अंदर। अगर प्रोनाउंसिएशन रॉन्ग हो तो आप उसको इग्नोर कीजिएगा। पिन पॉइंट एक्यूरेसी है 400 किलोमीटर तक ये स्ट्राइक है इसकी। इंडिया एंड रशिया ने मिलकर बनाई है। पहली जो ये टेस्ट की गई थी 2001 में। Then देखिए पावर ग्रिड। पावर ग्रिड जो है वो एक महारत्न कंपनी है। इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम गुरुग्राम गुड़गांव हरियाणा के अंदर है। तेईस OCTOBER 1989 को बनाई गई थी under companies act 1956 public sector undertaking के तौर पे। अब इन्होंने क्या किया है, अपनी जो 50 परसेंट पावर है वो ट्रांसमिशन नेटवर्क के अंदर ट्रांसफ़र कर दी है। ये एक टेलीकॉम बिजनेस भी चलाते हैं पावर टेल के अंदर। एंड न्यूज़ में इसीलिए है क्योंकि इन्होंने एक एमओयू साइन किया है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के साथ कि क्या-क्या टारगेट्स होने चाहिए 2020-21 के अंदर। Then देखिए decarbonisation and energy transition agenda. अब ये जो है ये इंडिया एंड नीदरलैंड्स ने साइन किया है ताकि हम अपनी नॉलेज को शेयर कर सकें एक दूसरे से एंड किस तरीके से कार्बन को कम किया जा सके। Then देखिए what is mutation. Mutation मतलब एक ऐसी प्रॉपर्टी वायरस की जब वो चेंज होता है when it multiplies. जैसे कि सार्स कोव टू ये क्या कर रहा है, कॉन्स्टेंट कॉन्स्टेंटली मुटेट कर रहा है। मुटेट मीन्स बारह हज़ार मुटेशन ये कर चुका है। मीन्स जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है तो इसकी जो प्रॉपर्टी है वायरस की वो भी चेंज होती जा रही है। Then देखिए नोगोर्ना काराबाख, तो ये नोगोर्ना काराबाख आपका अर्मेनिया एंड अजरबैजान के बीच में पड़ता है। इसको आर्त्सख भी कहते हैं एंड ये एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है साउथ कॉकेसस के अंदर। Then देखिए मक्का, मक्का आपने आ, सुना होगा, मक्का हिजाज रीजन के अंदर है। 200 किलोमीटर जो माउंटेन्स हैं वो इसको सेपरेट करती हैं नाफुद डेजर्ट रेड सी से। एंड पिलग्रिमेज मीन्स लोगों की आस्था का ये प्रतीक है एंड होलीएस्ट सिटी है इस्लाम की, कैपिटल है मक्का की, सऊदी अरेबिया के अंदर ही आपको मिलेगा, ठीक है, मक्का हज। Then देखिए न्यू कैलेडोनिया, तो न्यू कैलेडोनिया जो है फ्रेंच के अंदर एक साउथ पैसिफिक टेरिटरी है। अभी मैं इसके बाद आपको आ, सभी जो भी मैंने स्क्रीनशॉट्स लिए हुए हैं, जो भी आपकी मैप मीन्स डायग्राम्स हैं वो मैं आपको दिखाऊंगी। तो न्यू कैलेडोनिया फ्रेंच के अंदर एक पैसिफिक टेरिटरी है। दो साल पहले यहाँ पे रेफरेंडम हुआ था एंड उन्होंने डिसाइड ये किया है कि हम फ्रेंच ही रहना चाहते हैं। रेफरेंडम मीन्स जब लोगों से कहा जाए कि आप वोट दीजिए, तो दो साल पहले तो 56.7 परसेंट फेवर में थे, अब 53.26 हैं कि हमें फ्रेंच ही रहना है। ये ऑस्ट्रेलिया से 1210 किलोमीटर ईस्ट की तरफ पड़ता है। इसके अंदर मेलानेशिया रीजन भी इंक्लूड है, ग्रैंडे टर्स भी इंक्लूड है, लॉयल्टी आइलैंड्स भी इंक्लूड है, चेस्टरफील्ड आइलैंड्स भी इंक्लूड है, बेलेप आर्किपेलागो, आइजल्स ऑफ पाइन्स एंड कुछ रिमोट आइलेट्स भी इंक्लूडेड हैं। जीलैंडिया का ये पार्ट है, यहाँ से डाईहॉट रिवर भी जाती है। ओके एंड 1946 में इसे ओवरसीज टेरिटरी क्लासीफाई किया गया था, लेकिन 1998 में नोमियो अकॉर्ड के बाद स्पेशल स्टेटस मिला था 2019 में। Then देखिए अटल टनल, तो अटल टनल भी हम काफ़ी टाइम से पढ़ रहे हैं। हिमाचल प्रदेश रोहतांग के अंदर ये है, 3000 मीटर की हाइट पर 9.0 किलोमीटर लंबा टनल है जो कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने बनाया है। एक बहुत लॉन्गेस्ट, वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट हाईवे टनल है जो कि मनाली को कनेक्ट करेगा लाहौल स्पीति से, ठीक है, जिसकी वजह से 46 किलोमीटर डिस्टेंस कम होगा एंड 4 से 5 घंटे बचेंगे। Then देखिए दो और नए स्पीशीज़ वेस्टर्न घाट्स के अंदर पाए गए, एक एरियोकोलन पार्वीसेफेलम एंड दूसरा है एरियोकोलन कराई तो नेम लर्न कर लीजिएगा। एंड एरियोकोलन को पाइप वॉट्स कहा जाता है, एक ऐसा प्लांट ग्रुप जो अपनी लाइफ साइकिल जो है वो कुछ ही दिनों में कंप्लीट कर लेता है मानसून के टाइम पे। 111 स्पीशीज़ इंडिया में पाए जाते हैं, 70% हमारी इंडिया में ही हैं। इन्हें एंटी कैंसरस कहते हैं, मींस कैंसर के खिलाफ ये काम करते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी एंड इसके अंदर, इनके अंदर एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टीज़ भी हैं। Then देखिए zoo infection, zoo infection bacteria करता है एंड एक लीफ ब्लाइट डिसीज़ है जो कि जो कि किसमें पाई जाती है, चावल के अंदर, राइस के अंदर। Then section 29 of POCSO act, POCSO act means बच्चों को बचाना फ्रॉम सेक्सुअल ऑफेंसेस। तो जो छोटे बच्चे होते हैं उनके खिलाफ अगर कोई सेक्सुअल असॉल्ट होता है तो एक स्पेशल कोर्ट जो है वो आ, केस ट्राई कर सकता है अगर लगता है कि किसी ने गलती की है तो। Then देखिए युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध, तो ये हम थोड़ी देर बाद भी पढ़ेंगे, कल की वीडियो के अंदर आएगा। तो दिल्ली गवर्नमेंट ने इसे लॉन्च किया था पॉल्यूशन के खिलाफ, ताकि एयर पॉल्यूशन वहाँ पे कम हो सके। एंड एक ग्रीन दिल्ली ऐप भी लॉन्च की है, ठीक है, जिसके थ्रू देखा जाएगा कि आ, कितना जो है स्टबल बर्निंग को कैसे ठीक किया जा सके लिक्विड सॉल्यूशंस के through. Then national anti doping agency, तो ये सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के अंदर आती है, 2004 में बनी थी ताकि जो स्पोर्ट्स हों वो डोप फ्री हों, मीन्स कोई भी आ, गलत तरीके से कोई भी आ, जीते नहीं। Then देखिए coalition for epidemic preparedness innovations, जिसको सी ई पी आई भी कहा गया है, ये एक इंटरनेशनल नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसको फंड कौन-कौन देंगे, बहुत सारे लोग फंड दे रहे हैं इन्हें। Wellcome Trust, Bill and Melinda Gates Foundation, European Commission and ये 8 कंट्रीज भी हैं, Australia, Belgium, Canada, Ethiopia, Germany, Japan, Norway, UK. 2017 में इसे लॉन्च किया गया था। एंड वैक्सीन्स बनाते हैं।
अभी इन्होंने टेस्ट किया है T H S T I department of biotechnology से, that is health and translational health science and technology, means global network का पार्ट है, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का असेसमेंट कर रहे हैं। Then देखिए स्मार्ट मिसाइल, स्मार्ट की फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, supersonic missile assistant assisted release of torpedo. इसे सक्सेसफुली टेस्ट किया उड़ीसा कोर्ट से एंड ये एंटी सबमरीन वॉरफेयर की तरह काम करेगा। Then देखिए वायनाड कोझिकोडे टनल प्रोजेक्ट लॉन्च, तो ये सात किलोमीटर का है, नौ सौ करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है। कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड ने इसे किया है, बनाया है, ठीक है। इसका क्या बनाया है, Wayanad Kozhikode tunnel project. Then world habitat day, तो वर्ल्ड हैबिटेट डे जो है वो OCTOBER का जो पहला मंडे आता है उसमें मनाया जाता है। यूनाइटेड नेशन इसे मनाती है। 1985 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसे मनाना शुरू किया। 1986 में इसे पहली बार मनाया गया। इस बार की जो थीम थी वो ये थी कि सभी के लिए घर हो, एक बेटर अर्बन फ्यूचर हो। Then देखिए what is adjuvant, तो एडजुवेंट एक ऐसा एजेंट होता है जो कि वैक्सीन के रिस्पॉन्स को इम्प्रूव करे, मींस इस तरीके का फार्माकोलॉजिकल इम्यूनोलॉजिकल एजेंट जिसकी वजह से वैक्सीन का रिस्पॉन्स अच्छा हो, मींस वैक्सीन ज़्यादा इफेक्टिव हो सके। तो भारत बायोटेक जो है उन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है कंसास बेस्ड वीरोवैक्स से, ताकि एथीड्रॉक्सीकियम सेकंड को यूज़ किया जा सके कोविड नाइन्टीन वैक्सीन कोवैक्सीन के अंदर। Then देखिए डेयरिंग सिटीज़ कॉन्फ्रेंस 2020, तो दिल्ली के सीएम ने ये इनिशिएटिव लिया है एंड आईसीएलईआई ने इसे होस्ट किया, एक लोकल गवर्नमेंट है, ताकि जर्मन गवर्नमेंट के सपोर्ट के साथ हम एक ऐसी सिटी बना सकें जो कि सस्टेनेबल हो। तो ये इसीलिए बनाया गया है ताकि क्लाइमेट चेंज से लड़ सकें एंड ख़ास करके कोविड नाइन्टीन के टाइम पे जिस तरीके की इमरजेंसी देखी गई, क्लाइमेट इमरजेंसी को भी हम डील कर सकें। Then देखिए what is high security registration plate या एच एस आर पी। तो ये high security registration plate means जैसे जो नंबर्स की होते हैं ना, जो गाड़ी पे नंबर्स वगैरह लिखे रहते हैं, वही प्लेट की बात हो रही है। तो ये एल्यूमिनियम से बनाई जाएगी एंड आप कोई आप इसे यूज़ कर सकते हैं कम से कम दो बार, no two non reusable snap on locks. ये जो प्लेट होगी इसके अंदर क्रोमियम होगा twenty into twenty millimetre hologram का, अशोका चक्र होगा ब्लू कवर में टॉप लेफ्ट के अंदर, अभी मैं आपको दिखाऊंगी। एंड बॉटम लेफ्ट में एक टेन डिजिट का पिन नंबर होगा जिस पे लेज़र के थ्रू ब्रांड की जाएगी। Then जो एच एस आर पी है इसके अंदर हॉट स्टैम्प्ड फिल्म होंगी, मीन्स नंबर्स लिखा होगा, इंडिया लिखा होगा 45 डिग्री एंगल पर, एंड ये इलेक्ट्रॉनिकली लिंक्ड हो जाएगी व्हीकल से। Then देखिए what is P M I purchasing manager index. तो परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स जो है वो इंडिकेटर है कि बिजनेस के अंदर क्या चल रहा है, मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विसेज सेक्टर के अंदर। एक मेजर है जहाँ पे देखा जाता है, रिस्पोंडेंट से पूछा जाता है कि आ, क्या क्या चेंजेस आए हैं प्रीवियस मंथ से अब तो ये ज़ीरो से हंड्रेड के बीच में है। अगर वो नंबर देते हैं फिफ्टी से ज़्यादा, it means ज़्यादा चेंजेस आए हैं, एक्सपेंशन हुआ है। अगर फिफ्टी से कम देते हैं तो कॉन्ट्रैक्शन, फिफ्टी ही है तो मतलब कोई चेंज नहीं है। तो परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स के अंदर प्रोडक्शन देखी जाती है, supplier derivatives, employment, environment, new orders, ये सब देखे जाते हैं। Then देखिए what is Gupkar declaration, तो ये आपका एक ग्रुप है पॉलिटिकल पार्टीज़ का एंड 4 अगस्त 2019 को एक डिक्लेरेशन साइन की थी इन्होंने आर्टिकल 370, क्योंकि 5 अगस्त को ये एब्रोगेट हुआ था ना, तो 4 अगस्त को इन्होंने साइन किया था। फिर 22 अगस्त को सिक्स पॉलिटिकल पार्टीज़ ने साइन किया ताकि आर्टिकल 370 जो एब्रोगेट किया है इसके खिलाफ वो लड़ सकें। Then देखिए नेशनल स्टार्टअप अवार्ड्स 2020 लॉन्च, तो ये अवार्ड्स लॉन्च्ड हो गए हैं एंड स्टार्टअप्स हैं तो ये department for promotion of industry and internal trade ने लॉन्च किए हैं। 12 सेक्टर इसके अंदर लिए जाते हैं, agriculture, education, enterprise technology, energy, finance, food, health, industry, space, security, tourism and urban services. जो भी विनिंग स्टार्टअप होती है उसे 5 लाख रुपए का प्राइज़ मिलता है एंड काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं ग्रो करने की। एंड एक एक्सेप्शनल इंक्यूबेटर एंड एसेलरेटर को 15 लाख का कैश प्राइज भी मिलता है। Then देखिए वाइल्ड लाइफ वीक, तो वाइल्ड लाइफ वीक 2 से 8 OCTOBER तक मनाई जाती है। पहली बार 1952 में मनाई गई थी। वाइल्ड लाइफ डे 1955 में स्टार्ट किया गया था एंड वीक 1957 से। थीम ध्यान रखिएगा roar, that is roar and revive, human and animal के रिलेशनशिप्स को क्या करना है और भी ज़्यादा एक्सप्लोर करना है। Then देखिए कवच, तो कवच आपको मैं अभी डायग्राम दिखाऊंगी, तो उसके अंदर क्या है, एक जो पर्सन है उन्होंने अच्छे से अपने आप को कवर किया हुआ है ताकि उनको कोविड ना आए। एंड बेसिकली वो योद्धाज हैं क्योंकि उन्होंने हेल्प की हैं हॉस्पिटल्स के अंदर। तो एक इनिशिएटिव है national science and tech entrepreneurship development board का, ताकि इनोवेशन लाई जा सके कोविड नाइन्टीन को कंट्रोल करने के लिए। एंड जो सिलेक्टेड स्टार्टअप्स हैं उन्हें फंडिंग भी दी जाएगी 50 लाख से लेके 200 लाख रुपए तक। Then देखिए अबाटल फूसा नमदा फेनेसिस, तो ये एक फ्रेश वाटर क्रैब है, मीन्स एक केकड़ा है जो कि नामडफा टाइगर रिजर्व के अंदर पाया गया है। एंड इसे एबोर हिल्स और नामडफा के नाम के बाद ही इसके नाम रखा गया, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं एबोर है, यहाँ पे नामडफा है, ठीक है। तो नामडफा के अंदर बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी है, वहाँ पे आपको चार बड़े कैट्स मिल जाते हैं, जैसे टाइगर्स मिल जाएंगे, स्नो लेपर्ड्स मिल जाएंगे, क्लाउडेड लेपर्ड्स मिल जाएंगे एंड लेपर्ड्स भी मिल जाएंगे। नामडफा टाइगर रिजर्व कहाँ है लिखिएगा कॉमेंट सेक्शन के अंदर। Then देखिए डेप्यूटी गवर्नर्स ऑफ आरबीआई, तो इसकी पूरी एक चेन है, मैं अभी आपको समझाती हूँ। जो एम राजेश्वर राव हैं, इन्हें सेंटर ने अपॉइंट किया है कि ये डिप्यूटी गवर्नर बनेंगे।
आरबीआई एक्ट के अकॉर्डिंग चार डिप्यूटी गवर्नर होते हैं, दो जो हैं वो विद इन रैंक्स होने चाहिए, एक कॉमर्शियल बैंकर होता है एंड एक कोई इकोनॉमिस्ट होता है। इनका टाइम तीन साल होता है एंड ये रीअपॉइंट भी हो सकते हैं। ठीक है, ये थोड़ी चैन देख लीजिए। सबसे ऊपर इसके अंदर गवर्नर होते हैं, फिर डिप्यूटी गवर्नर, फिर होते हैं आपके डायरेक्टर्स, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स, फिर चीफ जनरल मैनेजर, ठीक है, देन जनरल मैनेजर, फिर डिप्यूटी जनरल मैनेजर, फिर असिस्टेंट जनरल मैनेजर, फिर सिंपल मैनेजर्स, फिर असिस्टेंट मैनेजर्स, फिर सपोर्ट स्टाफ। ठीक है, तो ये लिखा हुआ था उसके अंदर पीडीएफ में, इसलिए मैंने भी यहाँ पे लिखा है ताकि कुछ भी छूटे नहीं। देन देखिए इंडिया एंड जापान ने एक पैक्ट साइन किया है फाइव जी के लिए, क्योंकि जब फाइव जी आ जाएगी ना तो सभी वीडियोस विद इन फाइव या टेन मिनट शायद अपलोड हो जाएंगी। आप देखेंगे तो शायद आपका भी गोल गोल, आ, जब आ, मेरी बेटी कभी-कभी मोबाइल देखती है तो अगर मान लीजिए कभी-कभी ऐसे ऐसे घूमता रहता है तो वो बोलती है गोल गोल रानी हो रही है, तो ये गोल गोल रानी नहीं होगा। तो इंडिया एंड जापान ने ये पैक्ट साइन किया है। देन देखिए गोरखालैंड, गोरखालैंड टेरिटोरियल एडमिनिस्ट्रेशन, तो गोरखालैंड आपका कहाँ पड़ता है लिखिएगा। ठीक है, काफ़ी इसके अंदर हिंट वैसे दिए हुए हैं। तो एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, इन्होंने आ, नेम भी बता दिया है। एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है दार्जिलिंग एंड कालिम्पोंग एरियाज़ के अंदर वेस्ट बंगाल में। इसे बनाया गया है दार्जिलिंग गोरखा हिल काउंसिल को रिप्लेस करने के आ, बाद एंड इसके अंदर थ्री हिल सब डिविजन्स होंगे, दार्जिलिंग, करसियोंग एंड मिरिक और कालिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट भी होगी। वर्ल्ड कॉटन डे सात OCTOBER को मनाया जाता है। इसे ऑर्गेनाइज करती है food and agriculture organisation, UN conference on trade and development and international trade centre, साथ में इंटरनेशनल कॉटन एडवाइजरी कमेटी। चार कॉटन कंट्रीज नाम ध्यान रखिएगा, ये सभी साउथ अफ्रीका की हैं शायद, क्योंकि ये तो साउथ अफ्रीका की हैं, जैसे Burkina Faso, Chad, Mali and Benin. तो थोड़ा देख लीजिएगा, I think ये साउथ अफ्रीका की ही हैं शायद। देन देखिए यूनियन टेक्सटाइल मिनिस्ट्रीज़ ने एक ब्रांड एंड लोगो जो है वो लॉन्च किया। इंडिया प्रीमियम कॉटन नाम ध्यान रखिएगा, कस्तूरी कॉटन है, इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है कॉटन में एंड कंज्यूमर पहले नंबर पे है। हर साल हम छः मिलियन टन्स कॉटन प्रोड्यूस करते हैं, twenty three percent world cotton India में प्रोड्यूस होती हैं एंड फिफ्टी वन परसेंट हम ऑर्गेनिक कॉटन भी प्रोड्यूस करते हैं। सो इंपॉर्टेंट डाटा है प्रीलिम्स में भी एंड अगर मेंस में भी पूछा जाता है तो। देन देखिए rapid action force, rapid action force means जल्दी से एक्शन लेना है, तो ये एक स्पेशलाइज्ड विंग होती है सीआरपीएफ की, that is centralised reserve public fund की। OCTOBER 1992 के अंदर ये क्या की गई थी, बनाई गई थी। मोटो यही है, ह्यूमैनिटी को सर्व करना है अच्छी पुलिसिंग के साथ। ट्वेंटी एट्थ एनिवर्सरी इनकी मनी है एंड ये जो स्पेशल एक्शन फोर्स होती है, कोई भी दंगे कर रहे होते हैं या भीड़ को कंट्रोल करना है, रेस्क्यू करना है, तो उसके अंदर काम आते हैं। देन देखिए what is international barcode of life, तो I bol, that is I bol and ये डीएनए बारकोडिंग के लिए यूज़ किया जाएगा। तो 26 नेशंस के अंदर इसको देखा जाएगा। बेसिकली टास्क क्या होता है, आ, जैसे कुछ स्पेसिमेंट्स को कलेक्ट करना एंड फिर डीएनए सीक्वेंसेस के थ्रू ये देखना कि स्पीशीज़ क्या है, ठीक है, कोई स्पीशीज़ का पता लगाना है तो उसके लिए यूज़ किया जाता है। देन देखिए नोबल लिटरेचर प्राइज़, तो ये American point poet Louise Gluck को दिया गया। इनको पुलिट्जर प्राइज़ भी मिला था 1993 में, नेशनल बुक अवार्ड भी मिला 2014 में एंड ये चौथी वुमेन हैं जिन्होंने ये प्राइज़ जीता है। देन देखिए कोविड नाइन्टीन अप्रोप्रिएट बिहेवियर के लिए आंदोलन कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी जी, ताकि फेस्टिव सीज़न, क्योंकि उस टाइम पे दिवाली थी, कि अच्छे से बिहेव करना है, मास्क वगैरह लगाना है, सैनिटाइज करना है and all. Air force day 8 OCTOBER को मनाया जाता है एंड ये सबसे पहले तो देखिए आज़ादी से पहले यूके की जो एयरफोर्स थी वो बनाती थी 1932 में and royal Indian air force 1940 में बनी, 1950 में इंडियन एयरफोर्स इसे नाम दिया गया एंड वर्ल्ड में हमारी चौथी लार्जेस्ट एयरफोर्स है। जो पहला इनका स्क्वाड्रन था वो 1993 के अंदर बनाया गया था। देन देखिए रुद्रम एंटी रेडिएशन मिसाइल, तो ये लॉन्च की गई है सुखोई 30 फाइटर एयरक्राफ्ट से। DRDO defence research and development organisation ने ये बनाई है। इसकी रेंज 100 से 150 किलोमीटर तक है, एयर से ग्राउंड की तरफ ये आएगी, ओके, ध्यान रखिएगा। एंड एनिमी के एयर डिफेंसेस के ऊपर अटैक कर सकती है, ठीक है, तो हवा से ये धरती पे छोड़ी जाएगी। देन देखिए एनआरआई कोटा सैक्रोसेंट नहीं है। एक्चुअली राजस्थान के अंदर कुछ इंस्टीट्यूशंस एंड कॉलेजेस ने प्रोफेशनल एंड टेक्निकल कोर्सेज के अंदर जो सीट थी एनआरआई कोटा को देने के लिए मना कर दिया था। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा है कि जो प्राइवेट कॉलेजेस एंड जो इंस्टीट्यूशंस हैं, अगर वो कोई प्रोफेशनल या जो टेक्निकल कोर्सेज देते हैं तो उनके पास पूरा हक है कि वो एनआरआई कोटा को डू अवे भी कर सकते हैं, लेकिन नोटिस देने के बाद। देन देखिए व्हाट इज़ रिस्क वेटेज, तो रिस्क वेटेज क्या होता है, मान लीजिए आपने कहीं कभी भी आ, कोई चीज़ अगर आप लेते हैं, जैसे आपने मान लीजिए फॉर एग्जांपल पैसे इन्वेस्ट किए, कहीं पे इक्विटी शेयर्स ले लिए, कहीं पे डेप्ट्स ले लिए, कहीं पे म्यूचुअल फंड्स ले लिए, एंड अब फिर आपको इनको वेट देना होता है। जैसे म्यूचुअल फंड्स के अंदर सबसे कम रिस्क होता है, ठीक है। देन आपके जो इस तरीके से आप जो वेट्स के अकॉर्डिंग जो रिस्क निकालते हैं तो वो ही वही रिस्क वेट होता है। एंड ये कैपिटल जो बैंक्स होते हैं वो अपने पास रखते हैं कि अगर मान लीजिए हमने किसी को लोन दिया है, क्योंकि बैंक लोन देती है एंड कई लोग लोन वापस नहीं करते, तो उन लोन को कवर करने के लिए हमें कुछ पैसे जो होंगे वो अलग से रखने होंगे। So that is risk weight. तो ये रिस्क वेट जो है, अगर मान लीजिए लोन टू वैल्यू 80% है तो उन्हें 35% रखना चाहिए, एंड अगर 80 टू 90% लोन टू वैल्यू है तो उन्हें 50% रखना चाहिए। देन देखिए किर्गिस्तान, तो किर्गिस्तान के अंदर सड़कों के अंदर प्रोटेस्ट हो रहे हैं क्योंकि ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि वोट्स के अंदर घपला किया गया है। किर्गिस्तान जो है वो सेंट्रल एशिया की अकेली डेमोक्रेसी है, बाकी वहाँ पे कहीं डेमोक्रेसी नहीं है। इसकी कैपिटल बिश्केक है एंड ये लैंड लॉक्ड कंट्री है, बॉर्डर शेयर करती है चाइना के साथ। एंड चाइना ने अपने नेटवर्क्स भी बनाए हुए हैं क्योंकि चाइना तो नेटवर्क बनाता ही है। किर्गिस्तान में भी बनाए हुए हैं, उज़्बेकिस्तान में भी बनाई हुई है। एंड किर्गिस्तान जो है वो रशिया लेड कलेक्टिव जो सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है उसका भी मेंबर है। Then देखिए नेशनल बटरफ्लाई, तो तीन स्पीशीज़ के नाम सामने आए हैं। एक तो Krishna peacock, Indian Jezebel and orange लोक ओक लीफ, तो ये इनके साइंटिफिक नेम है। एंड अब पोल होगा, नेशनल बटरफ्लाई कैंपेन कंसोर्टियम एक पोल करवाएगी एंड उसके बाद जो ministry of environment forest and climate change है वो इनमें से चूज़ करेगी। ये पोल होने के बाद ये नेम्स आए हैं। अब ministry of environment forest and climate change देखेगी कि नेशनल बटरफ्लाई किसको रखें, तो ये आ जाएगा अगले महीने या इसी महीने न्यूज़ के अंदर, तब आपको बता देंगे। Two plus two talks defence and foreign ministers के बीच में होती हैं। दो अपने कंट्री का डिफेंस मिनिस्टर, अपने कंट्री का फॉरेन मिनिस्टर, दूसरे कंट्री का डिफेंस मिनिस्टर, दूसरे कंट्री का फॉरेन मिनिस्टर, तो ये टू प्लस टू टॉक्स हैं। ये इंडिया करता है क्वाड कंट्रीज़ के साथ, जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूएस के साथ, ठीक है। Then देखिए मरुमनी, तो मरुमनी एक मीडिया कैंपेन है एंड ये राजस्थान से रिलेट करता है क्योंकि इस, इनको कहा गया ज्वेल्स ऑफ डेजर्ट। तो लोक संवाद संस्थान एंड जो पीजे इंस्टीट्यूट है मास कम्युनिकेशन का, इन्होंने मिलकर ये लॉन्च किया है ताकि कुछ पैसे का सपोर्ट दिया जा सके राजस्थान के म्यूजिशियंस को, खास करके लंगा मंगिनियार फोक आर्टिस्ट्स को वेस्टर्न राजस्थान के अंदर ये होते हैं। Then देखिए गरबा, गरबा गुजरात का फोक डांस है एंड इसके अंदर पॉट के पॉट होते हैं, उसके अंदर छेद होते हैं। नवरात्रि, पूर्णिमा, वसंत पंचमी, होली पे इन्हें परफॉर्म किया जाता है। एनिमल एंड प्लांट डिस्कवरीज, तो ये zoological survey of India and botanical survey of India ने रिलीज़ की है। एनिमल नए 368 स्पीशीज पाए गए हैं, 116 पहली बार इंडिया के अंदर। प्लांट 180 पाए गए हैं, 73 पहली बार। Then देखिए इंपॉर्टेंट है ये कुछ, अगर नेम्स लर्न हो जाएं तो अच्छी बात है, कोई ट्रिक हो तो मेरे साथ भी शेयर कीजिएगा। Rock dwelling gecko West Bengal Western Ghats में पाया गया है। एक फ्रॉग है स्पैरी रेटिका मगध झारखंड के अंदर। एनोप्लेटेरुपस तवंगजेनेसिस डंग बीटल है, डंग मीन्स गोबर होता है, ठीक है, तो तवांग के अंदर पाया गया है। जिंजर वैरायटी एमोमम नागा मेनेज, तो ये नागालैंड के अंदर पाया गया है, ठीक है। Wild fern Pteris sobriana Kerala, Tamil Nadu and Maharashtra में पाया गया है। अब मैं आपको जो पिक्चर्स मैंने स्क्रीनशॉट्स लिए हैं वो दिखाऊंगी। Okay, so let's see that.
तो ये आपकी ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन है, ये हमने किया था। शिवराजपुर बीच गुजरात के अंदर हो गई, घोघाल बीच हो गई, ठीक है, भगोवा बीच हो गई है ये आपकी, ये हमने कर लिया था। ओके, तो इस तरीके की बीचेस हैं। ये देखिए ये आपका Nagorno Karabakh, Armenia and Azerbaijan के ये बीच में है। ओके, तो इसको आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। एंड यहाँ पर देखिए ये है आपका मक्का, मक्का जो था वो ये आपका सऊदी अरेबिया में पड़ता है। ओके, देन ये आप देखिए न्यू कैलेडोनिया, तो ये है आपका न्यू कैलेडोनिया जो कि आपका जीलैंडिया का पार्ट है, यहाँ पर है ये, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया से थोड़े से इस तरफ आपका पड़ता है। देन ये है आपकी ये जो न्यू स्पीशीज़ एरिकोलन पाए गए हैं, तो ये इस तरीके की स्पीशीज़ हैं, थोड़ा देखेंगे तो याद रहेंगी। समझा मैंने दिया है। ये आपकी है वो प्लेट्स जो कि एल्यूमिनियम एंड उसके थ्रू बनाई गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इंडिया का मैप लगा हुआ है, ठीक है, इंडिया लिखा हुआ है। ये है आपका कवच, तो ये देखिए ये इस तरीके से पूरे कवर्ड हैं। So this is all about Kavach. ये है आपका गोरखालैंड टेरिटोरियल, तो ये है आपका गोरखालैंड एरिया, ठीक है, ये आपका नॉर्थ ईस्ट का एरिया है। तो गोरखालैंड आपका वेस्ट बंगाल के अंदर पड़ता है, ये जो हिस्सा है ना ये वेस्ट बंगाल है, ध्यान रखिएगा। ये इंटरनेशनल बारकोड ऑफ लाइफ है, दैट इज़ आईबोल। तो ये देखिए ये इसकी जेनेसिस पता करने के लिए ये देखा गया है, कोई ऑर्गेनिज्म जिसका नहीं पता है तो उसका डीएनए निकाला जाएगा, फिर बारकोड फ्रेगमेंटेशन करेंगे, ठीक है, ऑल साइंटिफिक टर्म्स है, फिर डीएनए का सीक्वेंसिंग करेंगे, फिर बारकोड डाटाबेस, फिर मैच करेंगे किससे मैच करता है, तो फिर स्पीशीज़ का नाम पता चल जाएगा। ओके, सो ये नेक्स्ट पेजेस कल की वीडियो के अंदर आएंगे। So thank you so much, please like share and subscribe.